हाय फ्रेंड्स तो इस वीडियो में हम लोग ये पर्टिकुलर प्रोग्राम देखेंगे तो डायरेक्टली एग्जांपल से इसको समझते हैं। तो यहाँ पर हमें एक एरे मिलेगा राइट और उस एरे का सारे सब एरेज निकालने हैं। तो बेसिकली इसका सब एरे क्या हो सकता है? One one two one two three one two three and four right ये वन से स्टार्ट होने वाले सब एरेज हैं। सिमिलरली टू से स्टार्ट होने वाले क्या होंगे? Two two three two three four. Similarly three से स्टार्ट होने वाले थ्री एंड फिर इसको इधर साइड में लिखते हैं। Three four and at the end four. अब ये सारे सब एरेज का सम करना है फ्रेंड्स तो वन का सम वन ही होगा। मी चेंज द कलर फिर वन प्लस टू क्या हो जाएगा? थ्री हो जाएगा। One plus two plus three six हो जाएगा। एंड ये हो जाएगा टेन ये टू का टू ही रहेगा। टू प्लस थ्री फाइव और ये फाइव प्लस फोर क्या हो जाएगा? नाइन ये थ्री का थ्री ही रहेगा। Three plus four seven and four four ही रहेगा राइट तो आप यहाँ एग्जाम्पल में भी देख सकते हो, ये सारे सब एरेज का सम यहाँ पर आ रहा है राइट फिर इसी सारे एलिमेंट्स को जो सब एरेज का सम आया उसको हम लोग सॉर्ट कर देंगे। तो सॉर्ट करने के बाद हमें फ्रेंड्स कुछ इस तरह का डेटा मिलेगा राइट जैसे थ्री दो बार आया है, एक बार आप यहाँ देख सकते हो थ्री आया एंड दूसरा यहाँ पर थ्री आया तो इसमें भी थ्री दो बार आया है राइट तो बेसिकली ये सॉर्टेड है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। अब यहाँ पर लेफ़्ट एंड राइट का यूज़ है। ये क्या बोल रहा है कि ये बेसिकली रेंज दे रहा है कि वन से स्टार्ट करके आपको फाइव तक का डेटा लेना है। तो ये पहले एलिमेंट को भी वन ही बोल रहा है। जनरली एरे में क्या होता है, इंडेक्सिंग ज़ीरो से शुरू होती है, लेकिन ये बोल रहा है कि वन से इंडेक्सिंग आपको कंसिडर करना है। तो one two three four and till five, तो यहाँ तक के एलिमेंट आपको लेके सम करके देना है। तो बेसिकली क्या होगा, one plus two plus three plus three and four, तो ये हुआ सिक्स, सिक्स प्लस फोर क्या हुआ, ये इतने का सम हो गया हमारे पास टेन, और ये है three, ten plus three I think thirteen आना चाहिए एज एन आंसर। तो हम लोग देखें तो ये थर्टीन आ भी रहा है। तो इसमें बेसिक सा फंडा जो है कि आप सब एरेज बनाओ, सब एरेज का सम कर लो, फिर सॉर्ट करके एरे में रख लो, और फिर जिस इंडेक्स से वो बोल रहा है वहाँ से आप लेके सम कर दो, सम करने के बाद आंसर रिटर्न कर सकते हैं। तो सबसे कोर पार्ट जो इस प्रॉब्लम का है फ्रेंड्स वो है सब एरेज का सम निकालना, राइट। तो डायरेक्टली कोड देखते हैं, वहाँ पर जब कोड करेंगे तो और भी हमें क्लैरिटी मिलेगी। तो मैंने कोड करने के लिए JavaScript चूज किया फ्रेंड्स, आप अपना फेवरेट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एरे का एक साइज़ बनाता हूँ। जैसे अगर एन एलिमेंट्स होंगे फ्रेंड्स, अगर एरे में एन एलिमेंट्स होंगे तो जो सब एरे का काउंट होगा वो होगा n into n plus one divided by two, right. तो ये बेसिकली मैं कंप्यूट कर ले रहा हूँ ताकि मेरा एरे क्रिएट हो जाए। तो यहाँ लिखता हूँ not I N T let, right. तो लेट लिखता हूँ लेट इक्वल टू साइज, फिर लिखता हूँ nums dot length into nums dot length plus one, right. और जब यहाँ पर मैं एरे क्रिएट करूँगा तो A R R equal to new array, और यहाँ पर बेसिकली मैं साइज डिवाइडेड बाई टू कर दे रहा हूँ, राइट। तो यहाँ पर मेरा एरे बन गया। अब मुझे सारे सब एरेज निकालने हैं, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ लूप चलाऊँगा let I equal to zero, I less than nums dot length, मतलब लास्ट एलिमेंट तक जाएंगे, राइट, और एक एक इंक्रीज करते रहेंगे। और यहाँ सम करने के लिए सब एरेज का एक वेरिएबल में क्रिएट कर लेता हूँ, sum equal to zero, correct. और फिर यहाँ पर मैं लेता हूँ let J equal to I. तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा एलेबोरेट करता हूँ, जैसे कि हमारा जो एरे था वन टू थ्री फोर ऐसा कुछ था, राइट। तो हमें कैसे स्टार्ट करना था, पहले फर्स्ट वाले एलिमेंट से स्टार्ट करके हम लोग ने सारा सब एरे बनाया था, फिर सेकंड से, फिर थर्ड से एंड सो ऑन, राइट। तो इसीलिए आई जो होगा वो बेसिकली जीरो एथ एलिमेंट से चल रहा है, है ना। और सबसे पहले इसमें वन आएगा पहला सब एरे, फिर वन टू आएगा, फिर वन टू थ्री आएगा एंड सो ऑन। तो इसीलिए मैं जे जो चला रहा हूँ वो आई से चला रहा हूँ, और ये भी कहाँ तक जाएगा, लास्ट एलिमेंट तक जाएगा, J nums dot length and J plus plus, right. अब फिर इसको मैं सम में ऐड करते जाऊंगा, तो लिखता हूँ sum equal to sum plus J जिसको पॉइंट करेगा उसको मैं ऐड कर दूंगा। तो नम्स ऑफ जे को ऐड कर दिया सम में। अब इसको मैं एरे में रखते भी जाऊंगा, तो इसके लिए मैं एक इंडेक्स ले लेता हूँ। सॉरी, जावा की आदत है तो बार बार मैं I N T ले ले रहा हूँ। तो यहाँ लेते हैं लेट, और यहाँ पर लिखते हैं लेट से I D x, और ये जीरो इंडेक्स से होगा, ठीक है। तो यहाँ लिखता हूँ A R R I D X plus plus, तो उस इंडेक्स पे रखेगा और इंडेक्स को आगे भी बढ़ा देगा। क्या रखना है हमें, सम, करेक्ट। तो इस लूप के बाद फ्रेंड्स हमारे पास सारे सब एरेज का सम आ जाएगा, राइट। तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम इसको सॉर्ट कर सकते हैं। तो मैं लिखता हूँ A R R dot sort, और यहाँ पर मैं पास करता हूँ ए कॉमा बी, अगर दो एलिमेंट हैं तो इसको कैसे कंपेयर करेंगे, ए माइनस बी, तो इस तरीके से असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करेगा फ्रेंड्स, करेक्ट। अब हम रिजल्ट कंप्यूट कर सकते हैं। बेसिकली हमें जो भी इंडेक्स दिया रहेगा लेफ्ट से लेके राइट तक जाना है और वहाँ पर हमें सबको ऐड करते जाना है, राइट। तो यहाँ मैं लेता हूँ let result equal to zero और तो जैसा हमें बताया गया है कि जो सम है वो बहुत बड़ा नंबर भी हो सकता है, तो हमें मॉड लेना है इससे ten to the power nine plus seven से। तो उसके लिए मैं कांस्टेंट डिक्लेयर कर लेता हूँ कॉन्स्ट, और यहाँ लिख देता हूँ मॉड इक्वल टू और one E nine right plus seven. तो इस तरीके से भी हम लोग लिख सकते हैं JavaScript में। एंड अब बेसिकली मैं यहाँ पर लूप चलाता हूँ, let I equal to left minus one, क्योंकि हमने एरे में डेटा स्टोर किया, वहाँ इंडेक्सिंग जीरो से होती है और लेफ्ट में बताया गया है कि ये इंडेक्स वन को फॉलो कर रहा है, राइट, इसलिए मैं माइनस वन कर रहा हूँ और फिर मैं कर रहा हूँ I less than right and I plus plus, right. और फिर लिखता हूँ रिजल्ट में क्या ऐड करना है, result plus A R R of I, data को ऐड किया और ये डेटा बड़ा ना हो जाए इसके लिए मैं कर दे रहा हूँ मॉडुलस मॉड से, करेक्ट। तो I think we are sorted. इसके बाद हम रिटर्न कर सकते हैं, रिटर्न करते हैं रिजल्ट, रन करके देखते हैं। तो लाइन नंबर 14 पे ओके, तो ये जावा वाली प्रैक्टिस हमारी गई नहीं है, यहाँ पर होगा लेट। फिर से रन करके देखते हैं। तो बढ़िया, इस बार हमारा सैम्पल टेस्ट केस तो एक्सेप्ट हो रहा है, इसको सबमिट करते हैं। तो बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, ये सोल्यूशन हमारा एक्सेप्ट हो रहा है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।